हलो दोस्तो मेरा नाम है अभी विन है और मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल में तो आज का जो वीडियो है वो थोड़ा सा इस्पैसल है क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये मैसेज आया था कि हम डिजिटल पेंटिंग सुरू करना चाते हैं कैसे ये सुरू करें कौन सा सोफ़वेर यूज़ करें बहुत सारे मैसेज़ेस थे बहुत सारे सवाल थे तो आज मैं फाइनली आ गया हूँ आपके सारे सवालों का जवाब देने के लिए तो सबसे पहले आपके मन में ये विचार आ रहा होगा कि कैसे हम ये पेंटिंग सुरू करें इसको करने के लिए किस किस चीजों की जवरत पड़ेगी कौन सा सौफ़वेर यूज़ करें कैसे करें ये सारा कुछ आपको नहीं पता है तो आज इस वीडियो को आप सुरू से लेकर लाज तक देखिए और मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप बहुत सारी चीजे सीख कर जाएंगे डिजिटल पेंटिंग सुरू करने से पहले आपको ग्रोइंग आना चाहिए और कलर करना आना चाहिए पेपर में ड्रोइंग कैसे होता है किस तरह से पेंसिल यूज़ कर सकते हैं ये सारा थोड़ा सा नोलेज आपको होना चाहिए डिजिटल पेंटिंग करने के लिए आपके पास आईपेड या फिर ड्रोइंग टैबलेट होना चाहिए या फिर कम्प्यूटर से भी बना सकते हैं लेकिन कम्प्यूटर में बनाने के लिए भी आपके पास एक पैड होना चाहिए जो डिजिटल वाला होता जिसमें आप प पेंटिंग करने के लिए software का जरूरत पड़ेगा, बहुत सारे software है, जैसे Photoshop है, Procreate है, Autodesk, Sketchbook है, Infinity Designer है, और भी बहुत सारे software है, आप Google में search करके देख सकते हैं, अगर आपको इसके बारे में और भी जानना है, तो मैं अगले वीडियो में आपको बहुत सारे software का नाम भी बता दूँगा, जो आप use कर सकते हैं, अब बात आ गए कि कहां सीखें, और किस से सीखें, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सीखने के बहुत सारे तरीके हैं, यानि कि बहुत सारे institution हैं, बहुत सारे classes हैं, बहुत सारे university हैं, जो ये आपको सिखाते हैं, तो आप जाए admission लें और सीखें, अगर आपको पैसे खर्च नहीं करना है, admission नहीं लेना है, और आपको सीखना है, तो सबसे अच्छा जो जगा है, सबसे अच्छा platform है, वो है YouTube, YouTube से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, और रही बात, किस से सीखें, तो आप सही जगा पर हैं, यानि कि आप मेरे channel में हैं, तो आप मेरे channel को subscribe करें, अगर आपने मेरे channel को नहीं देखा है, मेरे videos को नहीं देखा है, जिस तरह से में painting करता हूं, तो आप एक बार मेरे वीडियो को चेक करें और देखें कि वीडियो कैसा है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, कमेंट करें और शेर करें तो बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाट